आज हम लोग डिस्कस करेंगे enchanted pool. Enchanted pool के जो ऑथर है वो सी राजगोपालाचारी हैं। सी राजगोपालाचारी ने इस चैप्टर में महाभारत की एक छोटे से इवेंट को डिस्कस करा है। इसमें जो पांच पांडव होते हैं जो अपने जो इनके एग्जाइल के कुछ लास्ट फ्यू इयर्स फॉरेस्ट में स्पेंड कर रहे होते हैं, जो कि उनको वनवास हुआ था, उसके कुछ साल अब बाकी रह गए, कुछ ही साल तो वो गुजार रहे हैं। इसी बीच उन पांचों भाइयों को बहुत तेज़ प्यास लग, लगती है। धीरे धीरे करके उनके जो चारों भाई होते हैं वो पानी लेने के लिए जाते हैं, ठीक, सिर्फ युधिष्ठिर बच जाते हैं। अब होता क्या है, युधिष्ठिर को और बहुत देर हो जाती है, युधिष्ठिर वापस नहीं लौटते हैं। अब युधिष्ठिर वो बहुत चिंता में है, उनको बहुत ज़्यादा वरी हो रही है, ठीक है, तो उनको तरह तरह के थॉट्स आ रहे हैं, ठीक। यहीं से चैप्टर दोस्तों स्टार्ट होता है। Yudhishthir waited for his brother in anxiety and thirst. Yudhishthir है वो अपने ब्रदर्स का वेट कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा चिंतित हैं और वो बहुत ज़्यादा प्यासे भी हैं। They was he was anxiety as well as thirsty. Can they have been subjected to a curse और they still wandering about in forest in search of water? क्या वो किसी शाप का शिकार हो गए हैं या वो अभी भी जंगल में भटक रहे हैं? ये सब ये सब दोस्तों, ये सब थॉट्स थे जो उनके दिमाग में, युधिष्ठिर के दिमाग में आ रहे थे। Can they have fainted और डाइड ऑफ थर्स्ट? क्या वो बेहोश हो गए हैं या वो प्यास के मारे मर गए हैं? Unable to bear these thoughts and driven by an overpowering thirst, he gave up waiting and started out to look for his brother and the pool, hoping that he might find them. तो ये सब बहुत सारे थॉट्स युधिष्ठिर के दिमाग में चल रहे थे और एट द लास्ट वो डिसीजन लेते हैं कि अब मुझसे और सहा नहीं जाएगा, मैं अब यहाँ पर वेट करना uh, बंद करूँगा। उनका जो इंतज़ार वो कर रहे थे वो अब बंद करेंगे और वो अब अपने भाइयों को, uh, जो उनके जो पांच चार भाई थे, पांडव, अर्जुन, भीम, नकुल और सहदेव, ठीक, उन चारों को ढूंढने के लिए जाएंगे, ठीक है। और उन्हें लग रहा था वो पास ही किसी जो कोई तालाब होगा वहां पे उसे ढूंढ लेंगे। Yudhishthira proceeded in the direction his brother had taken and kept on walking through tracks full of wild bears and spotted deer and big forest, but till he came upon a beautiful meadow and around a pool of clear water. But when he saw his brother lying like their flagpoles, unable to restrain his grief, he lifted his voice and wept.
तो युधिष्ठिर क्या करते हैं, युधिष्ठिर वो अपने भाइयों के पैरों के निशान देखते हैं, मतलब जहाँ जहाँ पे उनके भाइयों के पैरों के निशान जा रहे थे वो उसको फॉलो करते हैं। और फॉलो फॉलो करते हुए वो बहुत एक घने जंगल से होते हुए जहाँ पे उनको बहुत सारे वाइल्ड बेयर्स दिखते हैं, स्पॉटेड डियर दिखते हैं और बड़ी बड़ी जंगली आ, आ, जंगली पक्षी दिखते हैं, बहुत ज़्यादा बिग फॉरेस्ट बर्ड्स दिखते हैं, ठीक है। और उसको पार करते करते वो एक खूबसूरत से मैदान में पहुँचते हैं, इसके चारों तरफ बहुत ज़्यादा हरियाली थी। वहाँ पर जो पूल था उसका जो वाटर था बहुत ज़्यादा क्लियर था, बहुत ज़्यादा साफ था। और पास में ही वो क्या देखते हैं, <clears throat> पास में उनके जो चारों भाई हैं वो बिल्कुल बेजान से पड़े हुए हैं। उनको देखते ही जो युधिष्ठिर होते हैं उनके आँख से आँसू बहने लगते हैं और वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगते, चिल्लाकर रोने लगते हैं। He touch the face of Bhima and Arjun as they lay so still and silent. और वो भीम और फिर अर्जुन का फेस को टच करते हैं, मगर अभी वो बिल्कुल बेजान से बिल्कुल खामोश पड़े हुए हैं। वो और ज़ोर से अपना शोक प्रतीत करते हुए चिल्लाते हैं। वो कहते हैं, क्या यही हमारी प्रतिज्ञा का अंत है जो उन्होंने प्रतिज्ञा ली थी कि हम दस साल वनवास में रहेंगे, तो क्या अब हम क्या अपना वनवास पूरा नहीं कर पाएँगे? क्या हम लोग का एंड यहीं पे हो जाएगा? Just when our exile is about to end, जब हमारा जो वनवास था, एग्जाइल मिस होता है दोस्तों वनवास, जो पूरा ही, जब पूरा ही होने वाला था, you have been taken away. तो वो गॉड से कहते हैं, आपने मुझ, आपने मेरे चारों भाइयों को मुझसे छीन लिया। Even the gods have forsaken me in fortune, भगवान ने भी मुझे मेरी इस जो दुर्भाग्य भरी स्थिति है, मतलब जो उनका जो दुर्भाग्य चल रहा है, उसमें भी भगवान ने भी उनका साथ छोड़ दिया, क्योंकि जो उनके चार भाई थे वही उनके सुख चिंतक थे। As he look at their mighty limbs now so helpless, he sadly wonder who could have been powerful enough to kill them. वो देखते हैं उनके जो भाई हैं वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हैं, उनके लंबे चौड़े हाथ हैं, तो वो सोचते हैं ऐसी कौन सी पावर होगी, ऐसी कौन सी ताकत होगी जिन्होंने मेरे चारों भाइयों को इस हालत में पहुंचा दिया, उनको मार दिया। Then he too descended into pool, फिर वो वहाँ पे जो पूल होता है उसमें नीचे उतरते हैं। Drawn to the water by an overpowering thirst, at once the voice without from warned. जब वो धीरे धीरे पूल के अंदर उतरते हैं तो उनको एक आवाज़ सुनाई देती है, मगर कोई आदमी दिखाई नहीं देता। He heard a voice without Without any physical body. Your brother died because they did not heed my words. They tried to drink water without answering my question. Do not follow them. Answer my question first, then you can quench your thirst. This pool belong to me. वो आवाज़ कहती है, तुम्हारे जो भाई थे वो इस मारे, उनकी मृत्यु इस मारे हुई क्योंकि उन्होंने, मैंने जो उनसे कहा था उसको ध्यान से नहीं सुना, उस, उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। उन्होंने पानी पीने की कोशिश करी बिना मेरे सवालों का उत्तर दिए। तो वो आवाज़ वो युधिष्ठिर से कहती है, तुम उनकी तरह ना करना, पहले तुम मेरे जो क्वेश्चन है उनका आंसर दो, फिर तुम इस पूल से अपनी प्यास को बुझा सकते हो। ये जो पूल है वो मेरा है। It did not take a Yudhishthira a moment to understand that these could be none other than the word of Yaksh and guessed what had happened to his brother. तो ये वर्ड जो, आ, जो एक आवाज़ बोल रही थी, ठीक है, बिना किसी बॉडी के से वो आवाज़ सुनाई दे रही थी, वो समझ गए ये जो आवाज़ है वो यक्ष की है, ठीक है, और आ, वो, वो उनका, वो उनकी परीक्षा लेना चाहते हैं और वो समझ गए जो उनके चारों भाई जो इस हालत में हैं वो इस आवाज़ के ही कारण है कि उन्होंने उन उसी का सब कुछ ये किरा करा कराया है। तो फिर युधिष्ठिर आए कहते हैं, प्लीज आस्क योर क्वेश्चन, तुम अपने क्वेश्चन को पूछो, मैं धीरे धीरे करके मैं तुम्हारे जितने भी क्वेश्चंस हैं उसको आंसर करूँगा। इसके बदले जो मेरे चारों भाई हैं तुम्हें उसको उनको वापस जिंदा करना होगा। The voice put question rapidly one and after another. सबसे पहले जो वॉइस होती है, जो यक्ष होते हैं, वो युधिष्ठिर से पूछते हैं, what rescue man in danger, ऐसा क्या है जो इंसान को मुश्किलों में सहायता करता है, ऐसा क्या है जब इंसान जो मुश्किल से घिर जाता है तो उसको क्या चीज़ हेल्प करती है। तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं करेज, साहस। साहस वो चीज़ है जब आदमी मुश्किलों से घिर जाता है तो वो साहस के ही बल पे वो उस मुश्किलों से बाहर निकल जा, निकल पाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन युधिष्ठिर यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से, by the study of which science does man become a wise. ऐसी कौन सी साइंस है और ऐसी कौन सी एजुकेशन है जिसको पढ़कर आदमी क्या हो जाता है, वाइज बन जाता है, बुद्धिमान बन जाता है। Not by studying any shastra does man become a wise, it is by the association with great in wisdom that he gets the wisdom. ऐसी कोई शास्त्र नहीं है, ऐसी कोई एजुकेशन नहीं है जिससे, जिसको पाकर, जिसको पढ़कर आदमी इंटेलिजेंट बन जाए, वाइज बन जाए। बल्कि वाइज बनने का, इंटेलिजेंट बनने का एक ही तरीका है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो इंटेलिजेंट लोग हैं, अच्छी संगति में रहें, जो जिनकी जो अच्छे लोग हैं, जो इंटेलिजेंट लोग हैं, वाइज लोग हैं, जिनका आचरण अच्छा है, हम जितना ज़्यादा उनके साथ रहेंगे हम उतना ज़्यादा अपने, अपने आप को डेवलप करेंगे, उतने ज़्यादा हम वाइज बनेंगे। अब दोस्तों यक्ष दूसरा आंसर पूछता, क्वेश्चन पूछते हैं। The yaksha ask what is the swifter than wind. तो यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से, ऐसा क्या है जो हवा से भी ज़्यादा तेज है? युधिष्ठिर आंसर देते हैं कि माइंड, हमारा मन, हमारा मन है जो हवा से भी ज़्यादा तेज़ है। वो पल भर में हमारे कमरे में होता है और फिर कहीं दूर दराज किसी देश में पहुँच जाता है। कभी हमारा मन समुंदर की कल्पनाओं में चला जाता है, कभी हमारा मन स्पेस में चला जाता है, यानी हमारी कल्पनाएँ। तो ये मन ही हमारा है जो हवा से भी ज़्यादा तेज़ है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से, what is more faded than a dry straw. ऐसा क्या है जो एक, आ, जो भूसे का एक तिनका होता है वो कितना ज़्यादा फीका होता है, तो उससे भी ज़्यादा फीका क्या है? तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं कि टूटा हुआ दिल, टूटा हुआ दिल होता है वो संसार में सबसे ज़्यादा फीकी चीज़ है, वो सबसे ज़्यादा दुखी चीज़ है। जब इंसान का दिल टूट जाता है, भले उसका कोई चाहने वाले की मृत्यु हो गई हो या वो जो चीज़ की इच्छा कर रहा हो वो उसको ना मिले, तो उस समय क्या होता है, उसका जो दिल होता है वो टूट जाता है और वो इस संसार में सबसे ज़्यादा फीकी स्थिति होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं यक्ष, what befriend a traveller. ऐसा क्या है जो एक यात्री को जब वो दूसरे देश में जाता है तो उसे वहाँ पर सरवाइव करने में हेल्प करता है, उसका सच्चा दोस्त क्या है?
तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं कि उसकी लर्निंग, उसकी एजुकेशन, उसकी जो आदमी बाहर जाता है कमाने के लिए, अपनी जीविका को चलाने के लिए, तो उसको उसकी उसकी जो वहाँ दूसरे देश में हेल्प करती है वो है उसकी लर्निंग एजुकेशन। वो जो यहाँ से सीख के गया है उसी के बेसिस पे वहाँ पर उसको काम मिलता है, उस काम को करता है और अपनी जीविका को चलाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से, who is the friend of one who stay at home? ऐसा क्या है जो इंसान का अप, उसके घर में उसका सबसे बड़ा मित्र है? तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं कि उसकी वाइफ, उसकी वाइफ है। जब वो घर में अकेला होता है तो वो उससे बात कर सकता है, अपने उससे अपने दिल का जो दुख होता है वो उसके साथ शेयर कर सकता है, अपनी खुशियाँ उसके साथ शेयर कर सकता है। तो उसका घर में जो उसका सबसे अच्छा फ्रेंड होता है वो है उसकी वाइफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यक्ष युधिष्ठिर से पूछते हैं, what accompanies a man in death? ऐसा क्या है जब इंसान मर जाता है, जब उसकी डेथ हो जाती है, तो मरने के बाद, क्योंकि हम लोग जानते हैं मरने के बाद सब चीज़ें जो हमारी प्रॉपर्टी होती है, हमारा पैसा होता है, इवन हमारे फ्रेंड, हमारे रिलेटिव्स और इवन हमारी बॉडी, सब कुछ हम हम यहीं पर छोड़ के चले जाते हैं। तो ऐसा क्या है जो हमारे मरने के बाद भी हमारा साथ देती है? तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं हमारा धर्म। हमारा धर्म ही है जो हमारे मरने के बाद भी हमारे साथ रहता है। हमारे अच्छे कर्म जो हमने कर्म करे हैं तो वही हमारे साथ जाएँगे। अगर हमारे कर्म बुरे हैं तब भी वो हमारे साथ जाएँगे और हम लोग जहन्नम में जाएँगे। अगर हमारे जो कर्म अच्छे हैं, हमारे डीड्स अच्छे हैं, तो हम लोग जन्नत में जाएँगे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से, what is the biggest vessel? ऐसा क्या है जो सबसे बड़ा, इस दुनिया का सबसे बड़ा बर्तन कौन सा है? वही ये क्वेश्चन यक्ष युधिष्ठिर से पूछते हैं। तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं द अर्थ. ये दुनिया, ये संसार सबसे बड़ा वेजल है, सबसे बड़ा बर्तन है जो लोगों के दुख को, दो लोगों की खुशियों को और तरह तरह के जानवरों को, पेड़ों को, इतने बड़े समुद्र को, लोगों को, सबको ये समाये हुए है। तो ये अर्थ है, ये हमारा संसार है जो सबसे बड़ा वेजल है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से, व्हाट इज द हैप्पीनेस, खुशी क्या है, हमें जो खुशी है वो किससे मिलती है? तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं happiness is the result of a good conduct. जो हैप्पीनेस है वो हमेशा अच्छे काम को करने से आती है, ना कि जो हम मनचाही चीज़ें मिल जाएँ तो उनको करने से आती है। जो हैप्पीनेस होती है, जो असली खुशी होती है, वो हमें तभी मिल सकती है जब हम अच्छे काम करते हैं। जब देखा होगा आपने, जब आप किसी की हेल्प करते हैं तो आपको बहुत अच्छा फील होता है, ठीक है। तो ये सब क्या है, आपकी ये गुड कंडक्ट्स है, गुड डीड्स है। तो इनसे जो खुशी होती है वो बहुत ज़्यादा देर तक रहती है। और जब भी आपको कोई ग्रीडी आपकी होती है कि हमें ये मिल जाए वो मिल जाए, तो आप खुश तो होते हो बट बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए होते हैं। तो युधिष्ठिर कह रहे हैं जो जो हैप्पीनेस है वो हमारे कामों से मिलती है, ना कि कोई मटेरियलिस्टिक चीज़ों को गेन करने से। नेक्स्ट क्वेश्चन यक्ष यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से, what is the what is the what is that by giving up which man becomes a love by all. ऐसी कौन सी चीज़ है जो इंसान छोड़ दे तो वो सबका प्यारा हो जाएगा, सब लोग उसे प्यार करने लगेंगे। तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं प्राइड, उसका इंसान का घमंड, इंसान का अभिमान, अहंकार और उसका गुमान और गुरूर, ठीक। अगर ये सब चीज़ें इंसान अगर छोड़ दे तो वो सबका चाहने वाला बन जाएगा, सब लोग उसे प्यार करेंगे। अब युधिष्ठिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं, वो कहते हैं what is the loss which yield joy and not sorrow. ऐसी कौन सी चीज़ है अगर उसका लॉस हो जाए, या मीन्स अगर वो चली जाए, अगर हम उसको खो दें तो हमें हमेशा एंजॉयमेंट और जॉयनेस फील होगी, मीन्स हम हमेशा आनंद में रहेंगे और हमें कभी भी दुख नहीं होगा। तो युधिष्ठिर यहाँ पे आंसर देते हैं anger. If we give up being angry we will no longer be subjected to sorrow. अगर हम गुस्से को छोड़ दें, अगर जो हमारा गुस्सा है अगर हम उसको छोड़ दें, गुस्सा होना छोड़ दें, तो हमें लाइफ में कभी भी दुख का सामना या हम कभी भी दुख न, दुखी नहीं होंगे और हमेशा हम हमेशा आनंद में रहेंगे। हम देखते भी हैं ज़्यादातर जब हमें दुख होता है तो वो हमारे गलत फैसलों की वजह से होता है और हम लोग जो गलत फैसले लेते हैं वो हम गुस्से में रहते हैं लेते हैं, क्योंकि उस समय जो हमारा दिमाग होता है वो सही डिसीज़न लेने के हालत में नहीं होता है। तो अगर हम एंगर को छोड़ देंगे, गुस्सा होना छोड़ देंगे या एटलीस्ट उस पर काबू करेंगे, मुझे जो मालूम है कि बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, मगर अगर उस समय हम कुछ डिसीजिव डिसीजंस ना लें तो हमें कभी भी दुख नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से what is that by giving up man which man becomes rich ऐसी कौन सी चीज़ है? अगर इंसान उसको छोड़ दे तो वह अमीर बन जाता है। तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं desire if man give up being greedy he will become wealthy अगर इंसान अपनी लालसा को, अपनी वासना को, उसके अंदर जो ज़्यादा से ज़्यादा पाने की चाहत है, अगर उसको छोड़ दे तो जो इंसान है वो वेल्दी मतलब अमीर बन जाएगा, ठीक? क्योंकि जब भी हम आ, कुछ डिज़ायर करते हैं, मैं यहाँ पर वो डिज़ायर्स नहीं ले रहा हूँ जो आपकी बेसिक नीड होती है। डिज़ायर्स वो कि कुछ अच्छा पाने की, अगर आपके पास कुछ और कोई चीज़ है, मान लीजिए आपके पास गाड़ी है फोर व्हीलर, फिर आप कहते हैं नहीं मुझे मर्सिडीज चाहिए, हमें बी एम डब्ल्यू चाहिए, तो ऐसा करते करते क्या ये सब चीज़ें जो डिज़ायर्स हैं अगर उसको हम छोड़ दें तो आदमी क्या हो जाएगा, अमीर बन जाएगा। देखिए जब भी हम विश करते हैं तो उस समय हम क्या कर बना लेते हैं, हम अपने आप को इंफीरियर बना लेते हैं, हम अज्यूम कर लेते हैं कि अच्छा मेरे पास वो चीज़ नहीं है तो मुझे वो चीज़ पानी है, मतलब आप उस पोजीशन में नहीं हो, आप नीचे हो, ठीक। तो आप क्या करते हो, अपने आप को छोटा बना लेते हो। अगर आप की जो डिज़ायर नहीं होगी, आप उसमें खुश हो, तो इसका मतलब हाँ आप, आपके पास जो है वो है, आप अपने हिसाब से आप वेल्दी हो, आप खुश हो, आपको पता है हाँ मेरे पास ये चीज़ है, आप लकी हो। मगर आप जब भी विश करते हो तो अपने आप को क्या बना लेते हो, आप, आप अपने आप को गिरा देते हो, आप उस समय वेल्दी पर्सन नहीं रहते हो, ठीक। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल, नेक्स्ट क्वेश्चन यक्ष पूछते हैं, what's make one real Brahma, it is birth, good conduct और लर्निंग और एनीथिंग एल्स। ऐसी कौन सी चीज़ है जो इंसान को ब्राह्मण बनाती है? क्या वो जन्म है? अगर वो ज, उसका जो जन्म है अगर ब्राह्मण परिवार में हुआ है तब वो ब्राह्मण कहलाएगा, या अच्छे काम है, या उसकी लर्निंग है, मतलब वो जो आ, जो ब्राह्मण लोग विद्या अर्जित करते हैं आ, वो है, वो जो शास्त्र का अध्ययन करते हैं, वेदों का अध्ययन करते हैं, उसको करने से आदमी वेद कहला, ब्राह्मण कहलाता है। तो यहाँ पर युधिष्ठिर आंसर देते हैं, birth and learning do not make one Brahmin. जो बर्थ है और जो लर्निंग है ये कभी भी आ, एक आदमी को ब्राह्मण नहीं बनाती। मतलब अगर इसने आ, कि, किसी आदमी ने ब्राह्मण परिवार में आ, जन्म लिया है तो वो इंसान को ब्राह्मण नहीं बनाती है। और अगर वो अच्छी से अच्छी विद्या को ही, मतलब वो जितने भी चाहे शास्त्र पढ़ ले, जितने भी चाहे आप वो दोहे या श्लोक याद कर ले वेद के, शास्त्रों के, तो वो चीज़ भी उसे ब्राह्मण नहीं बनाता बनाती। यहाँ पे ब्राह्मण का मतलब एक अच्छा आदमी, क्योंकि पुराने समय में जो ब्राह्मण लोग होते थे उनको एक जेंटल पर्सन माना जाता है। तो वहीं पे एक जेंटल पर्सन किसे माना जाता है?
हाँ, तो क्या तो क्या वो ये बताती है कि आप एक अच्छे, अगर आप ब्राह्मण परिवार में, मतलब अगर जेंटल परिवार में पैदा हुए तभी आप जेंटल होंगे, या आपके पास एक अच्छी शिक्षा है, आपने एक अच्छी एजुकेशन अचीव करी है, तब आप एक अच्छे आप ब्राह्मण कहलाएँगे। तो कहते हैं नहीं, ये ऐसे ना बर्थ डिसाइड करती है ना ही उसकी एजुकेशन डिसाइड करती है। The only thing that decide a particular man is Brahman, that is good conduct, अच्छे काम। अगर वो, अगर कोई ब्राह्मण है, अगर वो, अ, ब-, अ, ब्राह्मण परिवार में उसने जन्म भी लिया है और उसने वेदों का अध्ययन भी करा है, उसे सारे वेद याद हैं, चारों वेद, और इसके बावजूद वो अच्छे काम नहीं करता, he does, he doesn't do a good conduct, तो वो ब्राह्मण नहीं कराएगा। तो ब्राह्मण बनने के लिए अच्छे काम करना, गुड कंडक्ट्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। However, a learned person may be, he will not be Brahman. एक लर्न पर्सन, अ, सिर्फ हम एजुकेटेड पर्सन बनकर हम ब्राह्मण नहीं कहला सकते, हम तब भी नहीं करा, एक ब्राह्मण एक जेंटल पर्सन नहीं कहला सकते जब, जब हम किसी ब्राह्मण परिवार में जन्म लिए हो। The only thing that makes us a Brahman, that is good conduct. Even though he may be learn in four Vedas, चाहे उसने चार, चारों वेद ही क्यों ना पढ़ लिए हो, a man of bad conduct fall to a lower class. अगर कोई इंसान बुरे काम करता है तो वो उसको इनडायरेक्टली लोअर क्लास में धकेल देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यक्ष पूछते हैं युधिष्ठिर से, what is the greatest wonder in the world? ऐसी कौन सी चीज़ है जो इंसान को, जो तुम्हें सबसे ज़्यादा आश्चर्य, आश्चर्यचकित करती है या तुम्हें हैरान करती है? ये मुझे, ये मेरा सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, जो कि जब मैंने पहली बार ये स्टोरी पढ़ी थी तो इस क्वेश्चन ने मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करा था। तो इसका आंसर युधिष्ठिर देते हैं, every day, every day men see creature depart to Yam kingdom and yet those who remain want to live forever. This is truly is the greatest wonder. यहाँ पर युधिष्ठिर जवाब देते हैं यक्ष को, कहते हैं कि सबसे बड़ा आश्चर्य मुझे ये लगता है कि हम देखते हैं अपने चारों तरफ कि हर रोज़ कोई ना कोई इस संसार को, इस दुनिया को छोड़कर यहाँ का, अ, परलोक चला जाता है। मतलब कुछ लोग जहन्नम में चले जाते हैं, कुछ लोग द जन्नत में चले जाते हैं, मगर और वो कोई ना, हर, हर और हर किसी को ये संसार को छोड़ना ही छोड़ना है। मतलब ऐसा नहीं है कोई जहाँ पर हमेशा के लिए यहाँ पे रह सके, एक ना एक दिन उसे जाना ही जाना है। और इसके बावजूद भी लोग ऐसे जीते हैं कि उन्हें हमेशा के लिए जीना है। इसी तरह से यक्ष बहुत सारे क्वेश्चन उससे पूछते हैं और एक एक करके युधिष्ठिर सारे क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। ठीक। In the end of the Yaksha asked, O king, one of your dead brothers can be revived. Who do you want to come back to life?
वो यक्ष कहते हैं युधिष्ठिर से कि ओ किंग, ओ, ओ युधिष्ठिर, तुम्हारे भाइयों में से कोई एक ही वापस जिंदगी पा सकता है, तो बताओ तुम किसको चूज करते हो कि वो दोबारा जिंदा हो। It, it took Yudhishthira a moment to think, and then he wishes that cloud complex lotus eyes, broad chests and long arm Nakula, lying like a fallen ebony tree, might arise. कुछ देर ये सुनकर जो युधिष्ठिर हैं, he thoughts for some time, वो थोड़ी देर सोचते हैं एंड देन वो आंसर देते हैं, आ, विश करते हैं कि अ क्लाउड कॉम्प्लेक्स, जिसका शरीर क्लाउड के कॉम्प्लेक्स की तरह है, मतलब थोड़ा सा नीला है, जिसकी आई, जिसकी जो आँखें हैं, it is look like a lotus petals, जैसे लोटस की पैटल्स होती हैं बिल्कुल कर तरह की, उसकी तरह है। ब्रॉड चेस्टस, जिसकी जो छाती है वो चौड़ी है, and long arm which have a long limbs, जिसके जो हाथ है काफ़ी लंबे चौड़े हैं। वो यहाँ पर इंडिकेट कर रहे हैं कि वो नकुल को दोबारा रिवाइव कराना चाहते हैं, उसको, अ, दोबारा ज़िंदगी देना चाहते हैं, ठीक है। So lying like a fallen ebony tree might arise, जो कि एक इबोनी ट्री की तरह वहाँ पर पड़े हुए हैं। The Yaksha, the Yaksha was pleased at this and asked Yudhishthira, why did you choose Nakula in preference to Bhim, who has the strength of 16,000 elephant? I have heard that Bhima is most dear to you, and why not Arjun, whose strength in arm your protection? Tell me why you have choose Nakula rather than either of these two. तो यक्ष ये सुनकर, आ, थोड़ा, आ, आ, बहुत ज़्यादा प्लीज्ड होते हैं, बहुत खुश होते हैं और वो पूछते हैं युधिष्ठिर से कि युधिष्ठिर, तुमने, आ, नकुल को ही क्यों चूज़ करा, तुमने भीम को क्यों नहीं चूज़ करा जिसके पास, आ, 16,000 था हाथियों की शा-, शक्ति, शक्ति है, पावर है। I have heard that Bhima is most dear to you, और मैंने ये भी सुना है जो भीम है वो तुम्हें ज़्यादा प्यार है, मतलब तुम उसको ज़्यादा प्यार करते हो और वो भी तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार करता है, तो तुमने उसको क्यों नहीं चुना? Why have you chosen particularly, uh, Nakul and why you not choose Arjun? तुमने अर्जुन को क्यों नहीं चुना? Who strength in arms in your protection, जिसके जो हाथ है वो हमेशा तुम्हारी, अ, रक्षा के लिए उठते हैं, और तुमने उसको भी नहीं चुना, चुना। Tell me why you choose Nakul rather than either of these, uh, either of these two. तो मुझे बताओ तुमने इन दोनों के बजाय नकुल ही को, को क्यों प्रेफरेंस दी, तुमने उसको ही क्यों चूज करा? तो युधिष्ठिर आंसर देते हैं, they replied, O Yaksha, Dharma is the only shield of a man and not Bhima और Arjun. If dharma is given up, man will be ruined.
तो यहाँ पर युधिष्ठिर जवाब देते हैं, वो कहते हैं, ओ यक्ष, जो धर्म है वो वो किसी भी आदमी की सबसे बड़ी शील्ड है, यानी सुरक्षा कवच है। वही है जो धर्म है, जो हमारा रिलीजन है, वही हमारी रक्षा करता है, ना कि भीम और अर्जुन। ठीक है, जो वो अभी तक सही सलामत है वो अपने धर्म की वजह से है। भले ही भीम और अर्जुन ने उनका साथ दिया, मगर आगे जो और अभी तक जिसने भी उनकी प्रोटेक्शन करी है, जो उनकी शील्ड है, वो धर्म है। If dharma is given up man will be ruined. अगर जो धर्म है, अगर इंसान उसको छोड़ देता है तो आदमी का सर्वनाश हो जाता है, he will destroy totally. And आगे वो कहते हैं, Kunti and Madri were two given wives of my father. I am alive, a son of Kunti, and so she is not completely bereaved. In order that the scale of justice may be even, I ask that Madri son Nakula may revive. यहाँ पे वो कहते हैं कि जो Kunti Madri were two wives of my father. देखिए इनके जो पा, इनके जो फादर थे उनकी दो वाइफ्स थी, आ, एक का नाम कुंती था, एक का नाम माद्री। ठीक, तो जो कुंती के आ, चार पुत्र थे, एक तो युधिष्ठिर हो गए, भीम हो गए, अर्जुन हो गए और सहदेव। अगर मैं आ, गलत नहीं हूँ, अगर क्या शायद मैं गलत नाम ले रहा हूँ लास्ट का, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। सो, तो चार तो ये हो गए, और जो पांचवें बेटे थे वो माद्री के बेटे थे जिनका नाम नकुला था। तो यहाँ पर युधिष्ठिर कहते हैं कि आ, मेरी आ, मेरी माँ के जो कम से कम एक आ, पुत्र तो जिंदा है, उनका एक सन तो जिंदा है जो कि मैं हूँ, ठीक, तो वो इतना ज़्यादा दुखी नहीं होंगी, तो एटलीस्ट उनका एक बेटा तो जिंदा है। मगर अगर मैं अपने एक और भाई को चूज़ कर लेता हूँ, या, या मैं भीम को या अर्जुन को चूज़ कर लेता हूँ, तो तो क्या होगा, जो माद्री हैं, जिनका एक पुत्र है नकुला, वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाएंगे क्योंकि उनका कोई भी बेटा ज़िंदा नहीं रहेगा। तो इस यहाँ पर जो स्केल ऑफ जस्टिस है वो अनइवन हो जाएगी, वो एक तरफ झुक जाएगी, ठीक। तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अपनी इम्पार्शलिटी के लिए, जस्टिस के लिए जाने जाते हैं। तो वो इतना बड़ा इनजस्टिस कैसे कर सकते हैं कि वो अपनी माँ को सिर्फ खुश रखें और अपनी आ, दू, दूसरी माँ को वो बिल्कुल दुखी कर दें। तो इसलिए उन्होंने क्या करा, नकुल को ज़िंदा करा कि एक बेटा कुंती का ज़िंदा रहे और एक बेटा माद्री का ज़िंदा रहे, so that the scale of justice should be even. तो इसलिए आ, जो युधिष्ठिर होते हैं वो नकुल को चूज करते हैं। The Yaksha was most pleased with Yudhishthira impartiality and granted that all his brother would come back to life. तो यक्ष होते हैं, he was so pleased with that कि वो कहते हैं कि मैं जितने भी तुम्हारे भाई होते हैं मैं सबको दोबारा ज़िंदा कर देता हूँ, और वो आ, सबको, सारे भाइयों को वो दोबारा आ, उनकी उनकी लाइफ को रिटर्न कर देते हैं। It was a Yama the lord of death who had taken the form of Yaksha so that he might see Yudhishthira and test him. He embraced Yudhishthira and blessed him, then he disappeared. और बाद में वो आ, वो यम का रूप धारण कर लेते हैं। जो यक्ष है वो यमराज के रूप में आए हुए होते हैं और जो कि यक्ष का भेष लिए होते हैं और वो इसलिए आए होते हैं क्योंकि वो युधिष्ठिर का टेस्ट ले सके, उनकी जस्टिस को, उनकी इम्पार्शलिटी को टेस्ट कर सके। तो इसलिए वो युधिष्ठिर को ब्लेस करते हैं और लास्ट में वो गायब हो जाते हैं, ही बिकम डिसअपेयर्ड। तो दोस्तों ये थी हमारी story the enchanted pool. I hope you like this video.